नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आखिरकार वो हो गया जिसकी बात हम पिछले डेढ़ दो हफ्तों से कर रहे थे। रूस ने आखिरकार अपनी सेना को यूक्रेन के अंदर भेज दिया है। व्लादिमीर पुतिन ने अब से कुछ घंटे पहले ही इसका ऐलान किया है। इतना ही नहीं, यूक्रेन के दो खास इलाके थे, दोनेत्स्क और लुहांस्क। स्क्रीन पर आप इनकी लोकेशन देख सकते हैं। ये दोनों इलाके दोनबास रीजन के अंतर्गत आते थे। इन दोनों को तोड़कर अलग अलग देश के तौर पर भी स्थापित कर दिया है। जल्द ही यहाँ के नए प्रधानमंत्री होंगे। जल्द ही यहाँ दोनों राज्यों की नई सरकार की भी घोषणा करी जाएगी। जैसे ही पुतिन ने इन दोनों इलाकों को अलग देश के तौर पर स्थापित किया, उसके बाद पुतिन ने यह कहा कि इन दोनों की सुरक्षा ज़रूरी है, क्योंकि यूक्रेन की सेना यहाँ पर बड़ा हमला करके जो विद्रोही हैं रूस समर्थित, उन्हें भगा सकती है। इसीलिए रूसी सेना की बड़ी टुकड़ियों को आदेश दिया गया है कि आप इन दोनों इलाकों में दोनेत्स्क और लुहांस्क के अंदर एंट्री कीजिए और यूक्रेन की सेना से सुरक्षा कीजिए रूस समर्थित विद्रोहियों का। वहीं अमेरिका ने एक बार फिर से चेतावनी जारी करी है कि दोनेत्स्क और लुहांस्क तो बस एक छोटा सा प्यादा है जो रूस के राष्ट्रपति ने चला है। उनका बड़ा इरादा है यूक्रेन की राजधानी कीव पर कब्जा करना और वहाँ पर अपनी समर्थित सरकार बिठवाना। और उनका तर्क यह है कि दोनेत्स्क और लुहांस्क को छुड़वाने के लिए यूक्रेन की सेना हमला करेगी और उसके जवाब में रूसी सेना को बहाना मिल जाएगा यूक्रेन पर हमला करने का। वो सबको कहेंगे, देखिए जी, पहले हमला तो यूक्रेन ने किया। और उसके बाद वो एडवांस करते चले जाएँगे और फिर अंत में कीव पर भी कब्जा कर लेंगे। और कीव पर कब्जा करने के बाद वहाँ पर अपना कब्जा बनाए नहीं रखेंगे, बस अपनी समर्थित सरकार बिठवा देंगे। यूक्रेन के अंदर जितने भी रूस विरोधी लोग हैं, या तो उन्हें भगा दिया जाएगा या उनका सफाया कर दिया जाएगा। वहीं आपका सवाल होगा कि रूस ये क्यों चाहता है कि यूक्रेन में उसकी समर्थित सरकार बैठे? तो इसका बड़ा कारण यह है कि रूस नहीं चाहता कि नाटो उसके बेहद करीब आए। यूक्रेन उसके और नाटो के बीच में एक बफर जोन की तरह काम करे, जिससे कि नाटो की सेना और रूस के बीच में दूरी बनी रहे। एक बार नाटो सेना रूस की सीमाओं पर आकर बैठ गई, उसके बाद रूस के लिए संभालना बहुत मुश्किल होगा। और इसीलिए कहा जा रहा है कि रूस कीव पर कब्जा करना चाहता है ताकि पूरा यूक्रेन उसकी मुट्ठी में आ जाए। वहीं इस इवेंट से एक बार फिर साबित हो गया है कि जो बाइडन अमेरिकी इतिहास के सबसे कमज़ोर राष्ट्रपति हैं। इतना कमज़ोर राष्ट्रपति अमेरिका ने आज तक नहीं देखा, और वो इसलिए क्योंकि अमेरिका इस पूरी धरती का एकमात्र सोल सुपर पावर देश है। अमेरिका के पास बहुत ज़्यादा ताकत है जिनका इस्तेमाल करके वो इन छोटे देशों को बचा सकता था, लेकिन इतना ज़्यादा कमज़ोर राष्ट्रपति होने की वजह से अमेरिका अपनी शक्तियों का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है। वहीं आप एक खास पैटर्न ये भी देखेंगे कि जब जब अमेरिका में कोई डेमोक्रेटिक राष्ट्रपति बनता है, तभी रूस ऐसे कदम उठाता है। बराक ओबामा के कार्यकाल में क्राइमिया पर ऐसा ही हाल हुआ था और आज जो बाइडन के कार्यकाल में डोनेट्स्क और लुहांस्क में यही चीज़ रिपीट की गई है। और मैं आपको बता दूँ कि भले ही डोनाल्ड ट्रंप को सौ गालियाँ मिलती हों, भले ही डोनाल्ड ट्रंप में सौ कमियाँ हों, लेकिन आज डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी राष्ट्रपति होते तो शायद यूक्रेन की जान बच जाती। हालाँकि इस पूरे मामले पर आपके क्या विचार है, कमेंट करके ज़रूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you very much for watching video.